हेलो दोस्तों तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग एक बहुत थीमत को आर्टिकल के बारे में जानने वाले हैं यह आपका आर्टिकल है मई दिवस के बारे में कल टाइम ना मिलने के कारण कल इसे हम लोग नहीं देख पाए तो आज बात कर लेते हैं स्यमिक दिवस आपका एक मई को मना जाता है तो यह उसी से संबंदित अपका अर्टिकल तो हम लोग कबसी मनाया जा रहा है आपका मई दिवस मई दिवस मई दिवस इसे भी देख लेंगे और मई दिवस और भारत की बारे में जानने लिए कि वे हिंदौस्तान मुझदूर किसान बार्टी की बारे में जानने अकट रिए ऑक प्रियुर्य की तब सभी पक्छों को म Girin अब किसान रिख लेंगे है सबसे पहले बात कर लीते हैं समय को के समस्या नहीं है रेगों के लिए यह मजदूरों के लिए कोई भी समस्थे आती है सबसे जान्दा मार खाते हैं गरीब मजदूर लोग कि अब आप ही सोचिए कि कोई चीन कोई ना अमेरिका ना इटली कोई विदेश मजदूर काम करना नहीं गया कि वहां से ले आया हूँ वायरस को कुरोना वायरस को गये तो हुए कोई बड़े ही लोग जो सकसे जें जो दन संपन्न है जो भी कह लीजे आप लो लेकिन समसे जान्दा इसकी कोरोना वायरस की मार किसको जिलनी पड़ लगी गरीब को मजदूर को अब इसी अभी खलका ही है मैं कहीं नीवज में देख रहा था कि कि किसी ने वो उसके पती नहीं और पती ने सुसाहिड कर लिया भूंक से जो भी रही हो उनकी प्रोब्लम गरीब ही मजदूर तो एक समस्या क्या है हमारे देश की कि मजदूर हो या कोई किसान हो कोई भी हो लो या न्यूज पेपर हैं जो भी है मरने के बाद को हुँते हैं अरे भाई मर मरने के पहले उनकी समस्याओं की द्यान दे लिया जाए तो मरने की नौबत ही क्यों आएगी और क्या होता है आप इसके लिए नरंद मौधी या किसी भी कोई हो राहुल गांदी हो या आप सिवरा सिंग एमपी चाहे यह होगी डारेक्ट किसी को आप जिम्मेदार नहीं ठ हर घर में हर आदमी के पास नहीं जा सकता है तो इसी लिए सरपंच होता है कि आप लोगों को ख्याल लग सकती है , M.A.L.E. होता है आपको ख्याल लग में लेकिन क्या है एक सरपंच के बारे में मैं पढ़ रहा था भी तो अधिकतर सरपंच तो इसी केटिगरी के हैं कि जो आपकी वात्रों आई लेटरेंग आई थी और जो आवास आए थी इन मेंसे मैंने सुनाया कि कि डेड़र लाग के करीब एक लाग पच्छा सजार मिलते हैं उसमें से पच्ची सजार पच्ची से तीस हजार यही खा जाते हैं कौन यही लोग ले जाते हैं सचे वह गया सरपंच हो गया और अपने लाल बहादुर सास्तरी का नाम सुनाओ है हमारे प्यदानमंतरी रहे हैं तो कहते हैं कि उनके पास कार खरीबने के लिए पैसा नहीं रहा है कभी जब उन्होंने कार करीदी तो 12,000 के करीब उन्होंने लों लिया था और जो उनके मरने के बाद भी नहीं चुका मर गे उसके बाद इंद्रा गांदी सरकाराई तो इंद्रा गांदी ने माप किया था और आज देख लिए अगर एक सरपंच बन गया तो उसके आने वाली दो चार पीड़ी खाती रहेंगी उसी से कि छोड़िये भगवान ही है सबका मालिक है तो चली यह आपको सब पेपर में नहीं लिख देना है अंसर राइटिंग में यह तुम्हें वेवार में बता रहा था कि यह हाल है हमारे देश का अब देखिए आप इस पर भी द्यान दे लिए कोटा राजिस्थान किसी भी जगह पसे हुए कोई भी तो अमीर लोगों ने तो अपने बच्चे हों या कोई भी हो निकाल लिए ना लेकिन गरीब लाश्ट तक मरते रहे हैं और एक दिन कोई भी हो गरीब की हालत कोई नही मई दिवस बारत में पहली बार एक मई 1923 को मई दिवस मनाय गया था कब एक मई 1923 को जिसमें लेवर कितान पार्टी और हिंदोस्तान ने इसकी सुरूबात तथा कॉमरेड सिंगार वेलर ने इस समारों का आहिजित किया था पहली बारत मई दिवस के बारे में हम लोग बात करें यानि कि एक मई दिवस है जिसे दुनिया के विविन हिस्सों में अंतराटी सेमिक दिवस के रूम में भी जाना जाता है यह एक ऐसा उसर है जो सैमिकों की युगदान और इतिहासिक फ्रम आंदोलन का इसमर्ड कराता है ट्रेड इूनियनों और समाजवादी समूहों ने इसे मजदूरों की समर्थन में एक दिन के रूम में नामित करने के बाद 1927 के आंदोलन के रूम में माना है सज्वतराज अमेरिका में सिकागों में एक मई 1886 के है मार्केट मामले की इश्मीती में ऐसा करने का नेड़े लिया गया जिसमें कारकरताओं के समर्थन में एक सांतिपूर रेली में पुलिस के साथ धिन सक जड़क हुई जिसमें चाल नागरिकों और साथ पुलिस अधिकारियों की मौत हो गई आंदोलनकारियों में से कई जो सैमेकों के अधिकारों के और लगन का पिरोद कर रहे थे काम के गंटे खराब कामकाजी परिष्टे थीं कम मजदूरी और बालसरम पर रोक लगा रहे थे उन्हें गिरपतार कर लिए गया और उन्हें आजीवन कारवास मौत की सजाद इत्य जटना ने मजदूरों के अंदोलनको एक बड़ी पेड़ना दी अमेरिका ने 1894 में संघीय अवकास के रूम में सैमेक दिवस को मानता दी जहां यह हर साल सितंबर की पहले सुंबार को मनाया जाता है जल्दी कनाड़ा ने भी इस पिता को अपना लिया 1889 में समाजबादी और सैमिक दलों द्वारा बनाई गई संस्ता दस सेकेंड इंटरनेशनल ले गोष्णा की यह एक मई को तब से इंतराश्टिय सैमिक दिवस की रूम में मनाया जाएगा आखिरकार 1916 में अमेरिका ने बरसों के रूप बिरोध उठापटक की बाद आठ घंटी की काल समय को सुईकारा गया 1904 में एम्स्टरडम में अंतराश्टिय समाजबादी कॉंग्डेशन सरवहारा बढ़ की मागों के लिए आठ घंटे के दिन की कानुनी इस्थापना के लिए सभी सामाजब लोगतांद्रिक पायटे संगटन सभी देशों के ट्रेड यूनेनों को पहली मई कूर जावान रोख से प्रिदर से करने का अहांके सार बहु में सांती के लिए और एक मई से सभी देशों को कि सरोहारा संगटनों पर काम करना बंद कर दिया 1917 में रोशी करांथी के बाद सी तेउद के दौरान सोबिय संग और पूर बिलोग राष्टों द्वारां उत्सव मनाए गया था परेड उत्ताव का ये किस्सा था मॉस्को के रेड इसक्वार पर सीज कम्यूनिट नेताओं ने बाग लिया और सोबिय सेना को पिदर सित किया जो सरोहारा बढ़ की सपलता गर परड़ा हुथा मई दिवस और भारत भारत में मई दिवस पहली वार एक मई 1923 को मनाए गया जब लेवर किसान पार्टियों हिंदुस्तान ने सुरुवात की और कॉमरेट सिंगार विलर सिंगार विलू चित्यार ने इस समारों को आयजित किया दो वैटकों में एक ट्रपिली केन समुदरी मदरास परिशिटेंसी में आत्म सम्मान अंधुलन के निताओं नितुन वबपिछड़े बरगों के अधिकारों के लिए उनकी लड़ाई के लिए एक पिस्ताओ पारिक किया भात करते हिंदुस्तान मजदूर किसान पार्टि के बारे में मजदूर किसान पार्टियों ने म में कहा गया था कि सरकार को मई दिवस को आउकास गुषित करना चालिए पार्टी के अध्यक्ष ने पार्टी के अंसिक सिध्धानतों को समझाए बित्तिय साहता के लिए अनुर्द किया इस बात पर जोड़ दिया कि दुनिया के सेमिकों को सुधनता पराप करने के लिए एक किसान बेंगी की रूम में कार करने का प्रेयास करेंगी पाईटी की उखुष्टा पक्त में चिप्ट्याइज ने कॉंग्रेस को हमारा मुख्य राजनिर्थी कन के उचित बरट का हवाला देकर राष्ट को परिवासित करने के लिए कहा सिंगार-वेलू ने कहा कि भारतिय करती थी लेकिन अंतर कनेक्टेट नहीं थी अताह बिभिन भारतीय कमिनेश्ट समोह द्वारा एक जनाधारित राजने तिक मंच खोजने के लिए कदम उठाई पार्टी एस एक डांगी डांगी कि पंजाब में कमिनेश्ट समोह में सामिज हुई थी डांगी ने शुरू में एहल की पीच और चेतियार द्वारां तियार किये अपने काईप्रम पर मदवेद प्रक्त ब्यक्त किया लेकिन एक बार पार्टी बनने के बाद वैस में सामिल हुए देसंबर 1923 में चिट्ट्यार ने पाक्चिक पत्तिका शुरूं कि जिसका नाम था सब्सक्राइब किसान गजट चिट्ट्यार ने तमिल वीकली थोजी लाल थोजी लाल लग भी शुरूं किया जिसमें उन्होंने कि 1920 के दसक के शुरूं आती दिनों में दुनिया के विवेन हिस्सों से में फैले मजदूर बर्ग की आंधुरन के बारे में लिखा सिंगार वेल्यू ने भारतिये कमिनिश्ट पाइटी के 1925 के कानपूर संभिलन में पाइटी के संभिलन की खोष्णा की थी तो यह था आपका पूरी कहानी मजी दिवस्त के बारे में है एक बात अप लोग अमेसे समझ लिए कि कहीं भी आपको अगर आंसर राइटिंग अलग बात हो जाती है जिन्दिगी में उतारना अलग बात हो जाती है हकीयत कुछ और होती है लेकिन हमें लिखना कुछ और और ऑक न्लमा प्रक पूरा बेलंस बनारा कर चलना पड़ता है लेकिन रियाल्टी कुछ और होती है कि अ सब लोग संजते हैं बस बैलंस बनाने के लिए तो मैं तो परीक्छा पास करनी तो आप लोग अच्छी बाते निखा करीए बैले बैलेन्स बनां कर लेकिना रियाल् चलिए ठीक है